अलो फ्रेंट्स में आप सभी स्टुडेंट का एक बार फिर से स्वागत है SSE MTS 2023 के लिए हम प्रिवेशर के क्यूशन सोल कर रहे थे जिसमें हमने 5 जुलाई 2022 के दो स्ट के पेपर हमने सोल कर लिये हैं तरिकाम में आपको बताने वाला हूँ तो चले ही शुरू करते हैं ज्यादा डाइम में आपका वेश्ट नहीं करोंगा पहला क्यूशन देखो आपके पास दिया हुआ है कि एक आयत देर का है जिसकी लंबाई और चोड़ाई देर की है आयत का छेतर बूचा है तो इसमें तो कुछ ही नहीं करना गुना करना है तो कितना जाएगा बहतर क्लियर है नेक्ट क्यूशन देखो रेशयो का देर का है पी और क्यू का रेशयो देर का है पी और क्यू का रेशयो देर का है आपसे भूचा है इसका रेशयो तो यहां से सब सब पहले पी क्यू आर का रेशयो निकाल लेते है पन पी और क्यू का रेशयो कितना है चार तो P और R का 2 अनुपाद 3 है तो same बना देते हैं P यहाँ पर कितना है? 4 है तो इसे 4 बनाने के लिए क्या कर देंगे? पन 2 से गुना कर देंगे दोनों तरब तो P तो कितना हो गया? 4 हो गया यानि P तो 4 होगा तो R कितना होगा? 6 होगा तो यहाँ से P Q R का रेशियो आ गया? 4 अनुपाद 5 अनुपाद 6 तो यहाँ से यह रेशियो पूझा है? तो यहाँ पर put कर दो value देखो P की value 4 है तो 12 अनुपाद 20 अनुपाद 30 के लिए तो यहाँ पर 4 पांँपाद 6 को मैंने put कर दिया तो यहाँ से देखो डिवाइड कर दीजे कितना आ जाएगा? 6 अनुपाद 10 अनुपाद 15 यह option आ जाएगा next question देखो DI का सवाल है कि यदि S7 में beds की जो संक्या है वो कितनी है? 39 है तो आपको बताना है कि total numbers of beds in all the 7 hospitals taken together तो अगर आपको देखो यहाँ पर देर का है S7 में S7 में कितना है? S7 में degree आपको देर का है 26 degree यानि 26 degree की value आपको देर की है 49 26 degree की value 49 देर की है और आप से पूचा है total कितने है तो देखो total एक point पे कितना angle बनता है? total 360 degree बनता है तो 360 degree की value आपको बतानी है तो यहां से मुझे बताइए कि 49 है वो किसकी value है 26 की और आपसे पूचा है 360 तो यहां से solve कर दीजे 32, 26, 33, 49 2 से काटेंगे 180 कितना जाएगा 540 clear है next question देखो simplification पूचा गया है सबसे पहले हम divide को solve करते हैं तो यह तो 1 बन गया यहां से 0.6 हो गया यहां पर divide solve करेंगे यह कट गया 0.5 उपर तो यह आगया नीचे solve करेंगे तो यहां से 6 into 5 करेंगे तो 0.3 आएगा प्लस यहां से 0.3 हो गया तो यहां से solve करेंगे तो कितना जाएगा देखो 0.6 और 0.5 एक पुइंट एक हो जाएगा divided by 0.6 यानि कितना लिख सकते हैं इसके 11 बटे 6 किलियर है नेक्स्ट कुशन देखो डी आई से पूछा किया सवाल है यह दी देख में पर्ति वर्स उस वस्तु के निरियात का ओसत मुल्ले क्या है किसका पूचा है आप से यहां से देखो 46, 58, 64 बहतर चिंतर है तो मैं माल लेता हूँ इसका average 50 है यह मैंने माल लिया 50 अब 50 से आपको difference देखना है कि कितना कम है कितना ज्यादा है यह 50 से कितना कम है यह 4 कम है यह 50 से कितना ज्यादा है यह 8 ज्यादा है यह 50 से 14 ज्यादा है यह 50 से 22 ज्यादा है यह 50 से 26 ज्यादा है तो यहाँ से देगो माइनस 4 से तो एक टिया पलस का 4 बजिया यहाँ से जोड़ो कितना जाएगा 20, 40, 48, 48, 48, 54, 52, 52, 54, 56 66 आ गया और यह कितने में बाटना है 3 और 2, 5 में आपके पास 50 तो मैंने एवरेज मान लिए कि सबके पास 50, 50, 50, 50 है और बाकी एक्स्टा कितना है यह 66 तो उन 66 को इनके 20 में बाट दो तो टोटल 6 है यहाँ पर 5 है तो 5 में बाट दो तो यहाँ से 5 में बाटनेंगे तो यह कितना आजाएगा देखो यह जाएगा 13.3 13.3 ढाजाएगा ठीक है? सुरी 13.2 यह यह आएगा तो यहाँ से कितना आगया? 63.2 तो 63.2 आप से निरियात किस में दे रहेका हैं? 10,000 में दे रहेका हैं तो कितना आजाएगा? 6,00,000 इसको 10,000 से गुहारेंगे 10,000 से गुना करेंगे तो कितना जाएगा 6,32,000 अब देखो यहां पर जो तरीका में लगा रहा हूँ न तो यहां पर पचास कीजिके 60 मान सकते हैं कुछ भी मान लीजिए आपकी जो मर्जी है वो मान सकते हैं आपर बाकी एड करके भी कर सकते हैं सबसे अच्छा तरीका यही ह कि आप देखो पहले कोई भी जिसके आसपास है वो संग्या मान लो जिसे में 60 मान के भी कर सकता हूं इसको कि यह कितना कम है कितना ज्यादा है तो उस तरीके से भी आ जाएगा आंसर के लिए हैं तो जो आपको एजी लगे वो यहां पर मान सकते हो ताइम इंड वर का क्यू रूपे दिया जाता है उन्हें 726 रूपे दिया जाते हैं वो प्रोक्सासी में आपको बताना कि S2 और S3 को एक साथ लिया गया सेव तीसा कितना है कि उनको टोटल S1 चोरी S2 और S3 को कितने रूपे मिलेंगे क्यूशन यह बोला है कि देखो S1 है S1 है वो 9 दिन में कर सकता ह है S2 है वो किसी कारी को 18 दिन में कर सकता है और S3 उसी कारी को कितने कैंपर 27 दिन में कर सकता है इसके time का ratio आगया यहां पे मगर ratio निकालो तो 9 आपको पूचा क्या है, आपको देखो एक अमाउंट दे रहे हैं, जो इनके बीच में बाटना है, तो तीनों एक साथ काम कर रहे हैं, अगर अलग अलग करतें, तब हमें एफिसेंसी मान के सोल करना पड़ता, लेकिन यहां पर सभी एक साथ मिलका काम कर रहे हैं, तो 726 को इन तो इसी का उलटा क्या आजाता है, एफिसेंसी का रेश्यो आजाता है, क्यों आता है, क्योंकि एफिसेंसी क्या होती है, एफिसेंसी इंटू, टाइम क्या होता है, टोटल वर्क होता है, यहां पर टोटल वर्क आपको कॉंस्टेंट है, ठीक है, कुछ भी मान सकते हो, आप तो टोटल वगर अगर constant है तो time का जो ratio होगा time और effective rate क्या हो जाएगी एक दूसरे के inverse proportional हो जाएगा ठीक है यह तो constant है ना तो time का ratio क्या हो जाएगा inverse proportional हो जाएगा efficiency क्या उल्टा बोल सकते हैं कि efficiency है वो time के inversely proportional होगी यानि time का ratio अगर यह है तो इनके efficiency का ratio है वो उल्टा हो जाएगा यानि एक बटे एक बोल दू या एक बटे दो एक बटे तीन इस तरीके से हो जाएगा तो यहाँ से इसको solve कर देंगा यहाँ से इसका L.C.M. से गुना कर दो 6 से गुना कर दो सभी को तो 6 अनवाथ 3 अनवाथ 2 यह ratio आ जाएगा इनका clear है तो यह ratio आ गया इन ratio में divide करना है यह S1 का S2 का S3 का तो total के नीचे total तो 6,3,9,9 और 2,11 into किसका पूचा है S2 और S3 का पूचा है S2 और S3 का sum कितना हो गया 5 जहाँ से solve कर दो देखो 11.66 और 11.66 6,6 into 5 करेंगे कितना जाएगा 330 clear है तो simply आपको क्या करना था यह आपके पास time का ratio निकाल लिया इसका उल्टा किया और उसी ratio में आपने divide कर दिया इन money को जो पूचा है वो निकाल देगे next question देखो profit in loss से पूचा गया सवाल है कि एक वस्तू को 40% हानी पर बेचा जाता है और हानी की राश्ती वस्तू के विक्रम उल्ले की लगबग कितने परतिस्ट होगे इन आर्टिकल इस ओल्ड एटे loss of 40% दोनों लेंग्वेज में पढ़ रहा हूं क्यों कई स्टूडेंट है जिनको इंग्लिस में इंग्लिस मेडियम से रहते हैं तो उनको हिंदी समझ में याती है तो दोनों लेंग्वेज में आप आड़ सकते हों तो यहां से आपसे विदे को क्यों समझा देता हूं क्या बोला है कि वस्तू को 40% हानी पर बेचा जाता है देखो 40% का मतलब क्या होता है दो बटे 5 क्लियर है यानि अगर कोश्ट प्राइज कोश्ट प्राइज कितनी है पाँच रुपे है अगर कोश्ट प्राइज पाँच रुपे है तो उसको लोस कितने का हुआ लोस वह उसको दो रुपे का तो मुझे बताई वो बेचेगा कितने में दो रूस पर लोस में बेचा है, तो तीन रूपे में बेचेगा, इसने पूचा है कि हानी की रासी, यानि लोस हुआ है, वो विक्रम उल्ले का कितना परशेंट है, ये लोस है, ये विक्रम उल्ले, यानि सेलिंग प्राइस का कितना परशेंट है, तो दो बटे तीन है, दो ब आसिक आय का जो उनके मंतली इंकम है, उसका 40 % क्या करता है वो खर्च करता है, तो यहां से और उसकी इंकम 100 रूपे है, यानि वो एक्स पेंडियसर उसका कितना रहेगा, 40 % खर्च करता है, बचाता कितना है, 60 रूपे, जो कि 100 रूपे उसकी इंकम है, 40 रुपे उसने खर्च कर दिये और 6 रुपे उसने बचा दिये ठीक है, अब यह बोल रहा है कि the monthly income of the person is increased by 15%, अगर 15% से increase हो जाती है उसकी income तो कितना हो जाएगा, 115 हो जाएगी कि उसकी income और expenditure है, वो decrease होता है 22%, और expenditure है 22% decrease होता है, 42%, 40% का 22% कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा 22, 88, sorry 8.8, तो 8.8 क्या हो जाएगा कम हो जाएगा, expenditure तो 8.8 कम हो जाएगा तो 40 में से 8.8 कम कर दिये तो यहाँ पे कितना आ جाएगा यहाँ पे आ जाएगा 31.2 आ जाएगा, कि उसका expenditure इतना है तो मुझे बताईए कि 115 रुपए दे उसकी income 31.2 रुपए उसने खर्च कर दिये तो बचे कितने हैं तो यहाँ पे इसका minus कर दिजी यहाँ से तो कितना बचेगा आपके पास यह तो 32 हो गया 32 और 32 और 35 और 35 हो गया पॉइंट आट और यहाँ से 4 बचेगा 3 है और यहाँ से 11 है 11 में से 3 कटाएंगे 8 ठीक है तो यह हो गया आपके पास तो सेविंग है वो पहले कितनी थी 60 और अब कितना है 83.8 तो उससे बताया कि उसने बूचा है कि उसकी बचेट में लगबग कितने परशेंट की इंक्रीज हुआ है तो 60 से कितना हो गया 63.8 83.8 हो गया तो मुझे बताया कितना इंक्रीज हुआ 23.8 हो गया कि इंक्रीज 23.8 इंक्रीज हो गया कितने पर 60 पर इंटू 100 करेंगे तो यहाँ से देखो सोल करेंगे जिरो से जिरो चला गया से से डिवाइड करेंगे तो छती 18 और चचो का 24 लगबग कितना जा रहा है लगबग कितना आएगा 40% ही आएगा लगबग कितना हो गया 40% हो गया आपको लगबग में बुचाए कि अनुपात में दिया गया है यथि 9-leo patient को 9-leater तलर-बाहरत 20 से बदल दिया जाता है तो दोनों तलर-बाहरतों का अनुपात है वो 7 अनुपात नुपात हो जाता है तो आपको बताना है कि कि जो content में ये liquid A था तो उसकी मातरा कितनी यह थी में किसी ना किसी shift में अगर अच्छे level का question पूचा गया मिश्टरन से तो इस type का question पूचा जा सकता है तो देखो इस type का question को करते कैसे हैं आप से बोला है कि A और B दो mixture हैं ठीक है दो liquid है और इनका ratio आपको दे रहे है साध अनबाथ 5 अब इसमें से 9 लिटर 9 लिटर mixture है वो निकाला जाता है 9 लिटर मिश्रण यहां से निकाल लिए जाता है और इसमें AD किया जाता है B का मिश्रण लिक्वीड बी को AD किया जाता है उतनी मात्रा में तो यह रिपलेशिंग का concept है अगर आप इस equation को देखो basic से गारोगे तो यहां से कैसे गारोगे यहां पे आपको देखो 7x 5x मानोगे यहां से 9 लिटर माइनस करना पड़ेगा तो 7 अनबाथ 5 में माइनस करोगे तो 9 divided by 7 plus 5 12 into 7 इस तरीके से और यहां से माइनस करना पड़ेगा तो 9 बट्टे 12 into 5 इस तरीके से माइनस करोगे और फिर 9 करोगे और यहां से माइनस करने के बाद जो रेशियो बनेगा वो बनेगा 7 अनबाथ 9 तो यहां पे एक equation बनेगे और इससे solve करना पड़ेगा तो अगर आप इस equation को basic से करोगे तो यही question आपका 3-4 मिनिट लेगा एक्जाम में तो इस type से आपको question नहीं करना एक्जाम में क्योंकि इस type का question है अगर आप एक question अटेम करोगे तो इसके जगे 5 question आप गवाबेट होगे तो यह 4-5 मिनिट लेगा और 4-5 मिनिट में आप 5 question other question कर सकते थे जो कम time में हो सकते थे तो आपका paper है तो अच्छी पूरा तरीके से solve भी नहीं हो पाएगा तो इस type के question को आपको basic से नहीं करना अगर नहीं भी आ रहा है तो छोड़ दीजी इस type के question को अगर ठीक है इस type के अगर 4-5 मिनिट आपको लगता है चार से 5 मिनिट भी आप 5-6 question कर सकते थे आराम से ठीक है तो वो question आपसे छोड़ जाएंगे तो इस type के question को आपको attempt नहीं करना अगर hard आता है वागी यह तो easy सवाल है देखो कैसे करेंगे इस question को यहाँ पर 9 लिटर यहाँ पर निकाल लिया जाता है तो मुझे बताए कि इस misran से अगर 9 लिटर निकाल लिया जाए तब भी ratio कै same ही रहेगा कि इनका A और B का तो इनका ratio है वो तो same ही रहेगा A और B का कितना रहेगा 7 अनपात 5 same ही रहेगा इस पर को effect नहीं पड़ेगा अब यहाँ से देखिए कि यहाँ से निकालने के बाद यह 9 लिटर निकालने के बाद ratio यह हो गया 7 अनपात 5 है अब इसमें AD किया जाता है कौन सा AD किया जाता है यहाँ पर liquid भी AD किया जाता है कितना 9 लिटर तो AD करने के बाद ratio कितना बन गया 7 अनपात 9 यही बन गया A में तो कुछी change नहीं हुआ नहीं यहाँ पे A में तो कुछ change नहीं हुआ यानि यह तो same ही होना चाहिए अगर यहाँ पे different होता तो हम इसको same बनाते हैं लेकिन यहाँ पे तो same ही दिया है तो इसमें कोई change नहीं करेंगे तो मुझे बता है यहाँ से 5 unit से 9 unit हो गया तो टोटल देखो यहां से 5 और 7 12, 12 unit की value निकालनी है, तो देखो 4 unit की value 9 है, तो 12 unit की value कितनी होगी, यानि 9 liter निकालने के बाद, जो mission बचाता आपके पास, वो कितना बचाता 27 liter, यानि यहां पर आपके पास 27 liter था, अब देखो 9 liter तो निकाल दिया था, तब 27 liter बचाना, यानि initially कितना था, 36 liter था कि आपके पास, तो 36 liter था, अब 36 liter में से एक अब हो जाया है, कि एका initially कितना था, तो 36 को यहां से divide कर दो, 5 और 7 12, तो 12 यहां से total के निके total, यानि 1 unit की value कितनी हो गई, 3 हो गई, तो यानि initially एक की मात्रा कितनी थी, 21 liter थी, और B की मात्रा कितनी थी, यहां से गुणा 3, यहां पर मैं ratio में divide कर रहा हूं, तो initially 15 liter यहां से B की मात्रा थी, और A की कितनी थी, 21 liter, तो यह हो जाएगा इसका answer, के लिए हैं, next सवाल देगो, simple interest से पुझा गया है, कि कीरती हैं, वो invest करती हैं, एक sum of money है, certain rate of simple interest per annum, 3 साल के लिए, budget scheme के accounting, head C invested the same sum in a 6a scheme for 3 years, which has 2% higher simple interest rate per annum, the investment would have faced 540 more, how much did कीरती invest, दो क्यूस्टन बोला क्या है, किसन यह बोला है, कि जो कीरती है, वो बच्चत योजना में, सादान ब्याज से, निश्चित दर पर, 3 वर्षों के लिए, एक rate माल जो कुछ भी rate थी, तो R rate से, वो 3 साल के लिए invest करती है, अगर वहीं, उसी same rate से, 3 साल के लिए, rate same नहीं है, 2% ज्यादा पर, ठीक है, R plus, से, तो R plus 2 से invest करती है, तब उसको कितना अधिक मिलता है, उसको 540 रुपे अधिक ब्याज मिलता है, यह रासी अधिक मिलती है, मुझे बताई, यहाँ पर यह 540 अधिक क्यों मिली, क्योंकि अगर देखो, यहाँ से, R rate से, 3 साल के लिए, इफेक्टिव रेट कितनी होगी, 3 इंटू R, परशेंट होगी, rate इंटू टाइम होता है मिलसा, तो यहाँ पर 3 आर परशेंट होगी, और यहाँ पर अगर यह R होता, तब तो सेम ही होता, लेकिन यहाँ पर एक्स्ट्रा क्या है, 2 परशेंट है ने, तो यहाँ पर एक्स्ट्रा की वज़े से ही तो 540 अधिक आया है, यानि 6 परशेंट की वेल्यू कितनी है, 540 है, तो 6 परशेंट की वेल्यू पान्सो चाली से, 100 परशेंट की वेल्यू निकाल लेजे, तो टोटल आपके पास इतनी रासिया जाएगी, तो यहाँ पर कितनी आगई 9,4, यह मैंने आपको एक्स्ट्रेंट करने के लिए बताया है, बाकि एक्जाम में आपको क्या करना है, एक्जाम में आपने जैसे ये क्यूशन पढ़ा, यहाँ से आपके बता चल गए कि 2 परशेंट एक्स्ट्रा है, कितने साल के लिए 3 साल के लिए, तो 6 परशेंट की वेल्यू है, वो कितनी है 540 है, और 100 परशेंट की वेल्यू निकालनी है, तो कितनी आजाएगी 9,4, तो यह 4 से 5 सेकिंड का क्यूशन है पढ़ने के बाद, नेक्स क्यूशन देखो, पर एक रासी हैं, वो 8 वर्सों में स्यम की 2 गुनी हो जाती है, तो Simple Interest से होई है, Simple Interest से, एक रूपे, जैसे महालेज एक रूपे हैं, वो कितना हो जता है, दो रूपे हो जता है, कितने साल में, 8 साल में, तो मुझे बताई, ये प्रिंसिपल है, यह amount है तो यहाँ पर ब्याज कितना मिला इसको एक रूपे का मिला क्या ब्याज एक रूपे का ब्याज मिला है तो यहाँ से आप rate निकाल सकते हो कि एक रूपे ब्याज मिल रहा है कितने पर एक रूपे पर कितने साल के लिए 8 साल के लिए into 100 तो यहां पर आपके पास कितनी आ गई साड़े 12% केलिर और compound interest पर यह दि ब्याज वार्सी ग्रूप से compound लियो तो दो वर्षों में swim की 4 गुनी हो जाती है और compound interest में swim की कितनी हो जाती है 4 गुना हो जाती है यानि यह अगर principle है तो amount कितना होगा 4 होगा तो आपको बताना है कि साड़ान प्याज और compound interest की जो rate थी उनका ratio बताना है यह rate तो आगए आपके पास simple interest की compound interest की निकालना है तो कैसे निकालेंगे देखो यहां पर simple हमने direct निकाल लिया लेकिन compound interest में निकालनी के लिए किशना है जैसे यहां पर 2 साल दराना तो अगर 3 साल होता है क्यों root करते और 2015 2 साल दे रहे है तो square root करेंगे end answer root करते हैं जब भी हम rate निकालते है principle amount का ratio तो यहां पर 2 साल दे ररहे है तो square root कर देजे तो यहां से 1 अनुपात 2 गया यानि rate कितनी आ गई देखो यहां से 1 से 2 गया तो 100% आ गई टोटल का टोटल ही बढ़ गया नहीं यहां पर 1 ही बढ़ गया तो 100% निक्रीज हो गया तो इसकी rate कितनी आ गई 100% तो यहां पर इसका ratio भुचा है तो 12.5 और 100 का ratio कितना आ जाएगा 1.1 अनुपात 8 किलिर है यह आ जाएगा इसका answer next question देखो एक छोटा वर्थ है एक बड़े वर्थ को आंतरी गुप से इस पर्स करता है तो इस तरीके से होगा कि एक circle है इसी के अंदर एक छोटा circle है जो इसको internally क्या करता है इस पर्स करता है clear है और आपसे बोला है कि यदि और बड़े वर्थ के केंदर से गुजरता है यह इसका center है बड़े वाले का यदि छोटे वर्थ का छेतरपल है इसका छेतरपल आपको दे रहे हैं तो बड़े वर्द का 6 तरफल क्या होगा तो मुझे बता ही यह इसका center है तो यह क्या होगी इसकी radius होगी क्या capital R यह capital R होगी total x के लिए बड़े वाले के लिए और चोटे वाले के लिए क्या हो जाएगी r by 2 जाएगी क्या चोटे वाले क्या हो जाएगी radius r by 2 जाएगी इसका आपको area दे रहे है तो pi into r by 2 का whole square करोगे तो r square by 4 होगे कागा और यहाँ से इसकी value कितनी दे रहे है 192 और आपसे पूचा क्या है कि बड़े वाले वर्त का 6 पल कितना होगा तो यहाँ से pi r square पूचा है तो pi r square कितना जाएगा 192 into 4 तो यहाँ से कितना आगा देगो 192 और यहाँ से 8 तो यहाँ से कितना जाएगा 768 दो संक्याओं का SCF है वो 5 दे रहे हैं उनका LCM है वो 120 दे रहे हैं इन दोनों संक्याओं का आपको योग देर का है और आपसे पूचा है इनका युद्कम का यानि रेशिप्रोकल का सम पूचा है तो देखो यहाँ से अगर इनका LCM 5 देर का है तो संक्याओं क्याओं क्या हो जाएगी मैं माल लेता हूँ यहाँ पे 5 x और 5 y इस तरीके से होगी दोनों संक्याओं यह फर्स्ट यह सेकेंड इनका LCM आपको देर का है 120 और इनका सम देर का है कितना देर का है 25 तो मुझे बता है यहाँ से 5 x प्लस 5 y यह कितना होगा 25 है तो x प्लस y कितना आगे यहाँ से 11 यह तो पहली equation हो गई और दूसरी equation कैसे बनाएंगे आपको हमेशा पता है कि LCM इन्टू LCF क्या होता है दोनों संक्याओं का गुननपल दोनों संक्याओं का multiply करेंगे तो 5 x इन्टू 5 y यह हमेशा क्या होता है LCM इन्टू LCF यह हमेशा याद रखना बहुत ही important है जब भी हम यहाँ पे दो संक्याओं आपको दे रखी है उनका LCF और LCM दे रखा है तो यह equation मनाते हैं कि दोनों संक्याओं का जो गुननपल होगा वो उनके LCF और LCM के equal होगा multiplication के तो यहाँ से देखो 5 से तो 5 कट गया और यहाँ से XY का मान कितना आ गया 24 किलियर है XY की value 24 आ गई X plus Y 11 आ गया आप से पूचा है इनका ratio प्रोकल 1 upon 5 X plus 1 upon 5 Y यह सम पूचा है तो यहाँ से क्या आ गया 1 upon 5 X plus Y divided by X Y यह होगा तो सोल करेंगे तो 1 by 5 X plus Y कितना है 11 डिवाइड बै अक्सपाई कितना है 24 तो कितना आ जाएगा 11 वट्टे 120 रणवी ने एक कंप्यूटर है वो मार्क प्राइस से 25 परशेंट कम में खरीदा जैसे मान लेजे कि 100 रूपे उसका मार्क प्राइस है तो उसने 25 परशेंट कम में खरीदा यानि कि उसका कोस्ट प्राइस कितना हो गया प्चेतर हो गया और इससे अपने पडोशी को अपने कोस्ट प्राइस के 40 प्रशेंट प्रोफिट पे बेज देता है तो कोस्ट प्राइस प्रोफिट पे बेजता है पिछेतर का 40% कितना हो गया, इसका डबल करेंगे 15 और 15 का डबल करेंगे 30, यानि 30 रुपे जादा में बेच रहा है, यानि इसका सेलिंग फ्राइस कितना हो गया, 105 रुपे हो गया, और कम्प्यूटर के मार्क प्राइस पर रन्मीर द्वारा अजित आपको प्रोफिट बतान है, तो देखो यहां से कितना फ्रोफिट हो गया उसको, कितना फ्रोफिट हो गया, 5 रुपे का फ्रोफिट हो गया, यानि 100 पर देखना है, तो कितना का हो गया, 5% का, देखो यह अच्छा सवाल है, relative speed का सवाल है, time and distance से, पुच्छा क्या है आपसे देखो, एक चोर है, वो पुलिस कर्मी चोर को पकड़ेगा, तो देखो यहां पर यहां पर आट बजे निकलता है, चोर तो, और जो पुलिस है, वो कितनी बजे निकलता है, पुलिस है, उसको पकड़ने के लिए 9 बजे, तो यहां पर डिफरेंस कितना हो गया, जब देखो यहां से, जब पुलिस जो चोर है वो खुटनी गंटे भाग शुका होगा तो वो और गढ़ा हुग जो गशल अगर क्योर घुटनी बहु हुगा घुटना पेले भाग शुका है तो यहां से अब देखो यहां से चोर हैं वह कितनी किलोमेटर से चल रहा हैं यह तो 50 से चल रहा है और पुलीस है वो 65 से चल रहे हैं कितने एक्स्ट्रा से चल रही है वो यहां पर इसकी रिलेटिव स्पीड किया हो गई माइनस करतेंगे कि यह 15 किलोमेटर रिलेटिव स्पीड आ गई तो यहां से कितने टाइम में इसको पुलीस है वो चौर को पकल लेगी तो पीछेतर डिवाइडेड बाई डिस्टेंस अप पांच गंटे में पुलीस है 65 कि स्पीड से चल रही है तो कितने किलोमेटर ट्रेवल कर लेगी वो तैन सो पच्चीस किलोमेटर बाद में 325 किलोमेटर बाद में यहां पर चौर को पकल लेगी यहांपको करना था इसमें किलेर है next question देखो यह बहुत ही अच्छा सवाल है time and distance का a और b हैं वो a की समय पर यहाँ पर time देखो बिल्खुल a की समय पर उला है same time पर निकलती है बिंदू m से n की ओर चलना शुरू करते हैं m से n दो point है m और n बहुत ही अच्छे तरीके से आपको explain करूंगा कहां से पहला point यह m है और दूसरा point n है यहाँ पर a और b हैं चलना शुरू करते हैं m से b है n पर पहुचता है यहाँ से a और b स्टार्ट करते हैं तो जब b है वो n पर पहुचता है और तुरंद वापस m की ओर चलना ही start कर देता है यानि b हैं वो देखो चलेगा और फिर b हैं वापस यहाँ फिर रिवर्स होके वापस इधर चलना ही start हो जाएगा और a हैं वो चलता रहेगा वहें बिंदू o पर m और n के बीच में m और n के बीच में किसी फिंदू o पर मिलता है पर a पर a से मिलता है m और n के बीच की distance है वो आपको दे रही है 245 km a और b की speed हैं वो आपको दे रही है 26 km और 65 km अब देखो a हैं यह तो 26 km से चल रहा है और b हैं वो 65 km से चल रहा है तो ज्यादा speed से चलेगा तो वो पहले ही पहुचेगा तो पहले पहुच जाएगा B तो जिसे यहाँ पर B पहुच गया फिर वो वापस यहाँ से चलना ही start कर देगा तो जिसे यह B है, यहाँ से चलेगा और यहाँ पर आके किसी point में यहां पर मालता हूँ O point है तो यहां पर मिलेगा और A है वो यहां से चलेगा और यहां पर मिल जाएगा O point पर B है वो तो पूरा यहां से चक्कर काट के मिलेगा और A है वो इधर चलेगा ठीक है तो O point पर मिल जाएगा यह आप से बोला है O और N के बीच में आपको distance बतानी है ये वाले distance आपको बतानी है तो देखो कैसे करता है इस type of question को यहाँ पर same time है आपको पता है कि distance equal to क्या होता है speed into time होता है तो जब time quotient होगा तो speed और distance का ratio equal होगा आपको speed का ratio दे रहिए है speed इनकी कितनी दे रहिए है 2 अनुपाथ 5 आ गया a और b का ratio कितना गया 2 अनुपाथ 5 तो यही distance का ratio होगा distance का ratio 2 अनुपाथ 5 है इसका मतलब क्या हुआ कि 2 km चलेगा अगर a है 2 km चलेगा तो b कितना चलेगा 5 km यानि a अगर देखो a है यह 2 km चल रहा है योनिट में है मैं आपको समझाने के लिए किलो मेट्र बोल रहा हूँ यहानि या ढो यュिनिट चलेगा यह 2 यूिनिट चलेगा तो B 5 यूिनिट चलेगा तो यहां से लेकर M से लेकर तक की यहां पर डिस्टेंस कितनी होगई यह 2 यूिनिट होगई क्या और यह यहां से लेके यहां तक, पहले गया और फिर वापस आया, तो यह total 3 unit है, तो 3 unit है, तो मुझे बताओ कि अदा-दा हो जाएगा कि यहां से, यानि यह 1.5 km यहां पे चला, और 1.5 unit यहां पे चला, clear है, यह 2 unit हो गई, यह 1.5 unit हो गई, तो देखो M से लेके O तक, और O से लेके N तक, यह 2 unit चलेगा, तो यह कितनी है, 1.5, इनका ratio कितना आ गया, तो यहां पे आ गया 6 अनुपाथ 3, sorry, यहां पे 3 बटे 2 लिख सकते ने, इसको तो 4 बटे 3 हो जाएगा, यह 4 अनुपाथ 3, यह 4 अनुपाथ 3 हो गया, इनका ratio M से लेके N तक का, ठीक है, आप से पू जाए, तो गुना कर दो 3 से, solve कर देंगे, यहां से, 7 यह, 7, 35, 35, 35 यह, 100, अच्छो, यह हो जाएगा इसका answer, clear है, next question देखो, what is the value of, इसके आपको बताना है, simplification का, देखो, बहुती अच्छा सवाल है, कैसे करना है, देखो, सबसे पहले off दे रहा है, तो यहां से तो गुन बते 12, माइनस, यहां से 2 से solve करेंगे, तो 2 बते 5, प्लस, यहां से solve करेंगे, तो 6, 38, और 5, 25, तो यहां से कितना आ गया, 5 बते 3, अब देखो, प्लस, माइनस, प्लस, माइनस है, तो इसमें आप पलस को पहले solve करो, चाहे माइनस को solve करो, कोई फरक्ट नहीं पड़ेगा, आप डारेक्ट यहां से अलशिम लेलो, अलशिम लेगे, तो देखो क्या जाएगा, 7 इंटू 12 तो आखायें, यहां चाहें, यहां से 2 से डिवाइट करने के लिए 5 से गुना करना पड़ेगा, यहां से 3 से भी डिवाइट हो जाएगा, क्लियर है, देखो यहां से, इसको पहले solve कर लेते हैं फोटोड़ा सा यहां पर कट रहा है ना देखो यहां पर 3 से कट रहा है 3 चोग 12 तो यह जाएगा 5 बटी 7 इंटू 4 यह होगा न तो यहां पर LCM कितना आ जाएगा आपके पास LCM आ जाएगा 7 इंटू 4 दो से कट रहा है 12 से काटने के लिए 3 और चाहिए यहां से 5 से काटने के लिए 5 चाहिए यहां से 3 से कट जाएगा तो यह आगया इसका LCM अब दिखो सोल कर देते हैं 7 चोग 28 यह तो होगया और 5 तिया 15 तो 15 फोन कि 6 हैतर होगा माइनस दो से काटेंगे तो 5 तुनी 10 तो होगा है और 7 यहीं की चाहिए 210 होगा प्लस 12 से 4 तिया 12 साथ पंजे 35 35 इंटू 11 करोगे 385 माइनस 5 से डिवाइड करोगे 4 तिया 12 और बारस्तान 84 84 दूआ करोगे तो कितना जाएगा 168 प्लस 3 से डिवाइड करोगे 5 के 20 और 140 140 इंटू 5 करोगे तो 14 पुन 70 700 अब देखो इसको सोल कर लो प्लस वाले को जोड़ लो यहां से 7 और 3 10 यानि 1000 और यहां पे 1100 प्लस का तो होगे आपके पास 1160 और माइनस का करना है 200 378 डिवाइड वाइड यहां से कितना हो 8 और 67 40 यहां से सोल कर दोगे 8 दूनी शरी यहां से डिफ्रेंस कर देंगे 0 और यहां पे 5 बचेगा तो यहां से कितना जाएगा 7 और 8 ठीक है और यहां पे कितना बच गया आपके पास 3 और यहां पे बचेगा 7 डिवाइड वाइड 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 गरदो दे को 2 से कर देंगे तो 3 दूनी 6 9 दूनी 8 301 क्रान में डिवाइड वाइड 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 कितना आजाएगा 210 को 10 बिलकुल है बिल्कुल आपको टिया सेंफ्लिफिकेशन से करना है को तोड़ा सा to sert क्याक यूइट्य है तो इसको आपको को केंटनी जयाद स्पीडों कि उतना ही आपका क्या कैंस्ट से है कार को क्रे मुल्ए पर 50% चोट पे एक कार खरींदी एक करे गेच्प कि पिभूंध रूपे-ट तो 50 रूपे कम में खरीदा यानि कितने में खरीदा उसने 50 रूप यादि छोट क्रे मुल्ए क्या इतना कुछ मानने की जूरती नहीं है। सिंपलिस्ट में बोला क्या है कि रनवीर एक कार है वो करे मुल्य पर 50% छूट में एक कार खरीदी। यदि वह 60% होती है यानि 50 की जगर 60 रुपे कम में खरीदा होता है। 10 रुपे उसको ज्यादा मतलब कम लगता उसके तो उससे एक लाग रुपे कम का वुक्तान करना पड़ता है। देखो 50% है 60% हो यानि 10% का डिसकाउंट ज्यादा मिल गया क्या तो 10% डिसकाउंट की वेल्यू तो आपको देर की है। या 10% की वेल्यू तो देर की है और तो आपको 10% की वेल्यू कितनी हो जाएगी यहां से 10 लाग हो जाएगी क्या। B है, वो A से 10% अधीक है, यानि अगर यह 10 है, तो यह 11 हो गा। और B है, जो C है, वो A से 20% कम है, तो B से कितना होगी है, तो फरोचा क्या है, कि B है वो C से कितने परतीछत अधीक है, तो B है वो A से कितने प्रतिसाद अधीक है, 3 अधीक है, 8 पे 3 बट्य 8 का फ्रेक्षन कितना होता है, 35-36% मैंने पर्सेंटेस में भी बोला है, कि जितनी भी फर्क्षन है वाको याद रखनी है, ताकि आपकर टारीमश कम लेगे, नहीं तो आपको यहाँ पूसे करना पड़ेगा, तो यहाँ पर निकालना पड़ेगा, तो यहाँ पर आप स्भार्चन कर सकते हो, तो यहाँ भी सेंग पर्षेंट और सेवन भाई एट है वहता है साड़ी सत्यासी पर्षेंट सुरी यहाँ पर साड़ी बासर पर्षेंट ठीका नेक्ट क्यूशन देखो एवरेज का क्यूशन बोला है कि 6 आपको देखो ओर नमबर दे रहे है इनका एवरेज आपको 26 अ इनका फ्रक्षेंट सबसावस भुचा तो सब्ससे चोटी संख्या चैर कि सबसब्सेंग्यी संख्योotal अगया पर लास्ट संख्या भाजी ऋछेट्वी संख्या, आपको 2-4-6 हैं तो यहां पर x plus 10 होगी क्या ठीक है यह first हो गई यह last हो गई और इनका जो total sum होगा वो कितना होगा 26 into total 6 से क्या यह है तो 6 इतना होगा इनका sum करेंगे तो कितना जाएगा देखो 6 तो है तो 6x plus 2 4 6 8 इस तरीके किसे होगा कितने तक 10 तक तो इनका sum कितना हो गया 2 तो common लेते एक से लेके 5 5 तक हो गया एक से लेके 5 तका sum कितना होता है 5 2 3 किसे and n plus 1 divided by two करते है यहां पर तो लिए यहां से and n plus 1 divided by two करेंगे तो कितना जाएगा 5 तीज पन्दर यानि इनका sum कितना बन रहा है 30 बन रहा है ठीक है बाकि आप जोड़ के सकते हैं डायरेक्ट इतना फॉर्म रना लगाए तो यहां भी इनका sum कितना हो गया 30 हो गया और यहां से 26 इंटू 6 तो यहां से लbur Condこれ कोई देखो डायरेक्ट हो गया इतना इतना कुछ सोल ही नहीं कर आपको तो यहां पर सबसे चोटी और सबसे बड़ी संक्या के बीच में इिफρέंस पूचा है तो आप के हैं यह देखो, यहाँ पर डिफ्रेंस कितने कार है, दसकाई तो हैं यहाँ पर, यहाँ से अगर X है, X प्लस 2 होगी, X प्लस 4 होगी, इतना निकालिया, इनके बीच में डिफ्रेंस कितना होगी, यह सबसे चोटी होगी, यह सबसे बड़ी होगी, डिफ्रेंस कितने कार है, दसकार तो यह तो आपसे पहुचा है next question देखो C3 और C4 रंग वाले रबडो की कुल संक्या तेक रंग की कलमों की औसत संक्या का लगवे कितना percent है तोटल आपको पहुचा है कि जो total number of erasers having color C3 और C4 है approximately what percent of the average number of pens of each color तो C3 और C4 में तो यहां भी कितना है total 30 है ठीक है total 30 है और इनका average आपसे पूचा है इनके average से कितने percent है clear है यही पूचा है C3 और C4 में इतने हैं और परते रंग जो पेन है उनका average देखो 20 इनको सभी को जोड़ लो आप या आप वही तरीका लगा दो पलस चार वाला तो सबको देखो या तो 20 जोड़ ही तो यही लग रहा है तो 2, 4 8, 2, 10 10, 2, 12, 12, 12 और 3, 15 तो 1,500 हो गया ठीक है 4, 8, 2, 10, 12, 13, 15 यहां से 15 और यहां से देखो 6 और 4, 10, 10 और यहां से 18 तो कितना आजाएगा 168 हो गया क्या 168 divided by 6 तो यहां से इनका एवरेज कितना आगया 6, 12, 12 और कितना बचया 6, 7, 12, 6, 8, 48 तो इनका एवरेज आगया 28 तो 30 है वो 28 का कितना परशेंट है यही तो आप से बूचा है 16 करेंगे देखो यहां से कितना आगया आप फ्रेक्शन से कर लेते हैं इतना कुछ 100 से नहीं करता है और दाइरेक्ट तिक यहां से फ्रेक्शन कितनी आ जाएगी 1 साइए यहां से 28 से चला गया 1 और 2 बचेगा 2 बट्टे 28 यानि 1 बट्टे कितना हो गया 14 तो एक साइए 1 बट्टे 14 का मतलब कितना होता है 1 से 1 बटे 14 का 1 बटे 14 का मतलब कितना होता है यहां से 7 0. 7 1 4 होता है तो यहां से कितना आ जाएगा 1 पॉ definitions और 100 से गुना कर देंगे इन 200 करेंगे लिए वह तो यहां से 100 करेंगे तो कितना आ जाएगा 1 तो आए गई 1 एक प्लस 0 हुए हो गया 714 आएगा तो कितना जाएगा वन पॉइंट या देखो आप डायरेक्ट ही कर लो आप इतना कुछ अगर आपको इस तरीके से समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ पे तो यहाँ पे तो simple calibration है वो solve कर सकते हो 30 बटे 28 इसको solve करना है into 100 clear है तो यहाँ से solve करेंगे तो यहाँ से 14 और यहाँ से कितना बच गया पंदरा तो 1500 divided by 14 इसको solve करोगे तो कौन सा option है जाएगा यह वाला option है जाएगा time invert का सवाल पुझा है देखो A और B हैं वो मिलकर A और B मिलकर एक कारे को हैं वो 18 दिन में complete कर सकते हैं B और C हैं वो मिलकर 24 दिनों में complete कर सकते हैं और C और A मिलकर इसी कारे को 36 दिन में complete कर सकते हैं वो चाहे कि A प्लस B प्लस C हैं वो इस कारे को कितने दिन में complete करेंगे तो क्या करते हैं सबसे पहले हम total work मानेंगे total work कैसे मानेंगे इनका LC मानेंगे LCM क्या जाएगा देगो 18, 24, 36 36 का देगो सबसे बड़ी संक्या है 36, तो 36 का multiple देगो 18 और 24 से divisible हो तो भहतर होगा, भहतर है वो 18 से भी divisible है, कितनी बार? 4 बार, ये 3 बार, और ये 2 बार, ये क्या गई, इनकी efficiency आ गई, clear है, तो total work भहतर है, कि इनकी efficiency आ गई तो मुझे बताओ, इनको सभी को जोड़ेंगे, A, B, B, C, C है, तो दो बार आएगा 2A, 2B, 2C, इस तरी के से आएगा और इनको जोड़ेंगे तो कितना आगे, 4, 3, 7, 2, 9 9 आएगा, और यहाँ पर देगो 2 आएगा दो बार करेंगे, तो 200 को यहाँ के नीचे ले आएगे, तो A, B, C की efficiency कितनी आ गई, 9, 2, तो total work बहतर है, बहतर को 9, 2 की efficiency से काम करवाना है, तो कितना टाइम लगेगा, यहाँ से 16 दिन clear है, तो यह 16 दिन लगेंगे next question को next question देगो, रोहित ने कुल है, 480 रुपे में 12 kg संत्रे खरीदे, और 30 रुपे पर 3 kg की दर से 18 kg अम्रूद खरीदे, रोहित द्वारा खरीदे गए, जो fruit है, उनका average आपको बताना है, कि average उनको कितने रुपे लगे, तो मुझे बताए, 480 है, वो 12 kg की संत्रे खरीदे हैं, तो 1 kg संत्रे का मुल्य कितना आ गया, 40 रुपे आ गया, तो 1 kg का 40 रुपे आ गया, या आप तो directly कर लो न, कितने रुपे लगे उनको, average निकालना है, तो average क्या हो जाएगा, कि उसको total कितने रुपे पे करने पड़ेगे, तो 480 रुपे तो उन्होंने 12 kg संत्रों के लिए, और यहां पे 30 kg के दर से 18 kg लिए हैं, तो यहां से 58, 54, 540 रुपे यहां लगे और कितने खरीदे उसने, 12 kg तो संत्रे और 18 kg अम्रूद खरीदे हैं, तो यहां से total कितना खरीद लिए उसने, 30 kg तो यहीं तो होगा इसके average, solve करतो तो यहां पांच और चान्नो दस एक जार, एक जार बीस डिवाइड़ेड वाइ 30 करेंगे, तो यहां से solve करेंगे तो कितना जेगा, तीन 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 न्नो और तीन चोग बारा, तो average आ गया 34 रुपे, एक टोस्ट बेलन का वक्र प्रश्टिय चेस्तरपले, यानि कर्वशर्पेस एरिया है वो आपको निकालना है, अगर उनका base की जो स्टेडियस है वो 14 है और वोल्यूम है इतना दे रहा है, मैंने लाज्ट क्लास में बताया था, जब भी आपको इस डेडियस दे रहा हूँ, उसका area और उसका perimeter आपको याद रखना है इसका देखो area क्या होता है, इसका area 14 है तो इसका area होता है 616, clear है तो यहां से देखो volume दे रहा है तो volume क्या होता है πr square h होता है, equal to यह आपको दे रहा है 392, तो मुझे बताई यहां से S की वेल्यू क्या हो जाएगी 2392 में डिवाइड वाइड पाई आरे स्कूर्ड जब रेडिस चवदा होती है तो एरिया कितना होता है 616 डिवाइड कर तो देखो यहां से एक बार चला जाएगा 616 616 एक बार चला गया कितना है यहां पर 749 तो 616 है तो एक बार चला जाएगा बचेगा कितना 16 दूना 32 16 तो बचेगा और 7 और जूर्जन 23 तो यह बच गया 123 बच गया तो यहां से दो रोगा तो कितनी बार चला गया दो बार चला गया तो ह की वेल्यू कितनी आगई यहां से 12 एच की वेल्यू बारा आगई पूचा क्या है आपसे कर्व सर्पेस एरिया पचा है तो टू पाई आरेच पूचा है क्या टू पाई आर क्या होता है मैंने कल बताया था कितना होता है 14 के लिए चलता है इंटू 12 करों के तो यहां से सोल कर देंगे देखो कितना हो जाएगा पारिस्तान चुरहाशी बार नाम 108 1080 में से 24 गठा दोगे 1080 में से 24 गठा दोगे कितना चाहेगा 1056 के लिए यह आपको याद करना है बहुत ही पोटेंट है मैंने कल भी बताया था आज भी बता देता हूं जब आपके पास यह रेडियस हो तो पेरिमिटर हमें से 44 के रेशियो में चलता है चम्मालिस, 88, 132, 116 इस तरीके से और जो एरिया है वो 154, 616, 138, 24, 64 इस तरीके से है ठीक है और यहां से 35 का निकालना हो तो 220 और यहां से 3850 और यहांसे 42 का निकालना हो तो 264 और यहां से 355 तो यह आपको टेबल याद करनी है यह रटना है बहुत important है जब भी main situation का question और यहां पे अगर area circle का question आता है तो आप चुट्कियों में कर सकते हो इन questions को अगर यह table आपको याद है वरना आप देखो यहां से 22 बटे सा से कारती रह जाओगे जब कि जितना काट होगी यहां पे काट के solve करना पड़ता है यहां पे मैंने यहां से 10 से 20 सेकिंड बचा लिए इसको काटने के दिए अगर मुझे याद है तो यह 20 सेकिंड बच जाएंगे अगर आपको याद नहीं हैं तो यह आपको 20 सेकिंड है वो देना पड़ेगा एक्जाम में और इसी से आपका टाइम है वो ज्यादा होगा और आपका क्यूशन है वो अटेंब नहीं पाएगा लास्ट क्यूशन देखो इफ के स्क्वाइर और M और 16 है वो परपोर्शनल है तो जब परपोर्शनल हो यह आपसे पोचा है कि M स्क्वाइर देखो यहां पर पूट कर दो M स्क्वाइर की वेलू 16 और K स्क्वाइर की वेलू एक पूट कर दो तो 1 प्लस 32 यह हो गया 33 तो 33 अनुपात कितना हो जाएगा 17 कितना हो जाएगा 33 अनुपात 17 तो यह टोटल 25 क्यूशन दे आज के सिप् होगी और comment करके जरूर बताना किक हैसी लगी आज के class होग में करेंग इससे आगे की सिप्त ठीक है और किसी student को अगर किसी में । कुछ topic प्रॉब्लम होती है तो comment करके बता सकते हैं वस topic हम continue कर लेंगी किलिर है तो आज की class में इतना ही, next class में मिलते हैं, तब तक के लिए, bye bye, take care, thank you